Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज इस वीडियो में एक डिफरेंट कंटेंट के से रिलेटेड बात करने आया हूं। इस वीडियो को बनाने से पहले जो डेटा मैं कलेक्ट कर पाया उसको मैंने टाइम टू टाइम ट्विटर पे आपके साथ शेयर किया। चलिए, अगर अभी तक आप लोग मेरे साथ ट्विटर पर नहीं जुड़े हो, so here is my official Twitter profile, और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा आइए ट्विटर पर मेरे साथ जुड़िए। और cryptocurrency में हर प्रोजेक्ट के लिए वीडियो बनाना कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता, तो जो भी प्रोजेक्ट लगते हैं ट्वीट के जरिए आप सभी तक वो मैसेज पहुंच जाता है और आप भी उसके ऊपर फोकस कर पाओगे। इसलिए please connect with me on Twitter. मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव रहने लग गया हूं ट्विटर पर, और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी मेरे साथ ट्विटर पर जुड़िए if you want seriously updates on crypto market. देखिए, आज शाम को अपने ट्विटर प्रोफाइल पर मैंने एक पिक शेयर की। इस पिक को जितने लोगों ने देख लिया होगा अब तक वो समझ चुके होंगे कि एग्जैक्टली मैं क्या बोलना चाहता हूं। आप ये देखिए, crypto मार्केट में एक न्यूज आती है and look at the impact of complete culture. Dogecoin से रिलेटेड न्यूज है और उस डोज कॉइन के न्यूज के बदले में आप आज पूरा का पूरा डोज कल्चर को ट्रेंड होता देख रहे हैं। फिर चाहे shiba inu हो, dogelon_mars हो, baby doge coin हो, floki inu हो, kishu inu हो, डोज किलर लीश हो, tama doge हो। और अभी भी इसमें ऐसे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो डोज कॉइन बेस्ड हैं लेकिन उनके नाम नहीं है क्योंकि वो डाउन है। जैसे डोज चेन, डोज चेन रिसेंटली एक प्रोजेक्ट डेवलप हुआ है, उसका नाम इसमें नहीं है क्योंकि वो डाउन है अभी आपको देखें तो रिसेंट टाइम में। इसके अलावा shiba inu इकोसिस्टम का बोन, बोन भी अभी shiba inu इकोसिस्टम का पार्ट है लेकिन डाउन है, that's why इस पिक में shiba inu को इंक्लूड नहीं किया गया, that's why इस पिक में बोन को इंक्लूड नहीं किया गया। बट ओवरऑल अगर आप इंपैक्ट देखो, लास्ट सेवन डेज का ये इंपैक्ट आपके सामने है। Dogecoin 147% up, Shiba Inu 31.6% up, and look at the dogelon_mars 87% का bullish, look at Floki Inu 80% का बुलिश। मतलब आपका एक रुपया, एक रुपया आठ पैसे हो गया अगर आप shiba inu में हो तो। मतलब आपका लगाया हुआ एक रुपया आज एक रुपये अस्सी पैसा हो गया अगर आप लोगों ने floki inu में इन्वेस्टमेंट कर रखी थी। वो एक रुपया 1.87 रुपीस बन गया अगर आप लोगों ने dogelon_mars में सात दिन पहले इन्वेस्ट किया था। और आपका अप्रॉक्स अमाउंट जो है वो डेढ़ गुना हो चुका है अगर आप लोगों ने डोज कॉइन में इन्वेस्ट कर रखा था तो। ये लास्ट सेवन डेज का रिव्यू आपके सामने है। मतलब आप ये देखिए, कि एक न्यूज ट्विटर की डील, एक न्यूज के डोज कॉइन का ट्रेंड वापस आ गया, और सिर्फ डोज कॉइन नहीं, डोज कॉइन से रिलेटेड जितने भी कल्चर बेस्ड प्रोजेक्ट हैं सभी रिकवर करना शुरू हो गए। क्या हम इसको crypto का बुल रन बोलेंगे? देखिए, थोड़े से टाइम के लिए ये बुल रन है, लेकिन उसके बाद से आपको ये दोबारा डाउनफॉल में भी देखने को मिल सकता है। That's why every time I am saying please do your own research. But यहां पर आप एक चीज नोटिस कीजिए, आज अगर कोई प्रोजेक्ट के पास यूटिलिटी नहीं भी है तो वो crypto में न्यूज के बदले बढ़ता जा रहा है। बट जब हम डोजीलोन मार्स की बात करते हैं, बेबी डोज कॉइन की बात करते हैं, फ्लोकी की बात करते हैं, every project has their own utility. किसी के पास गेम का प्रोजेक्ट है, किसी के पास स्वैपिंग की फैसिलिटी है, किसी का ecosystem number of multiple token की वजह से या नंबर ऑफ पोटेंशियल्स की वजह से बढ़ता जा रहा है, किसी को न्यूज बेस्ड बहुत बड़ी सपोर्ट मिल रही है, कोई पी टू ई ऑप्शन में काम कर रहा है। बट आपको ये एक चीज समझनी होगी कि क्या आप इन प्रोजेक्ट्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना चाहते हो? एक साल बाद दोबारा से ऐसी न्यूज आने लग जाए, एक महीने बाद अचानक से ऐसी न्यूज और आए और आपको आज के प्राइस से दोबारा 147% अप दिखे, दोबारा 31% अप दिखे, दोबारा 87% अप दिखे, तो आपको मेरे हिसाब से जो आज की प्रेजेंट वर्थ बोल रही है, अपना profit time to time book कर लेना चाहिए। आप अगर थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करते हो, जब आपको लग रहा है कि इक्वल्स टू 2000 हो गए हैं, तो एटलीस्ट अपने टू वन थाउजेंड रुपीज को विड्रॉल कर सकते हो। अगर आप वन थाउजेंड यूएसडी इन्वेस्ट कर रहे हो और आपने 500 या 700 यूएसडीज को आ, कमा लिया, तो आपको मेरे हिसाब से 500 या 700 यूएसडीटी को निकाल देना चाहिए टाइम टू टाइम, ताकि आपको रन टाइम में प्रॉफिट मिलता रहे। जैसे ही जब कोई न्यूज मार्केट में आए तो आप उस टाइम पर अपना प्रॉफिट बुक करके साइड बाय साइड अपनी अर्निंग पोटेंशियल को बढ़ाते रहें। रिसेंटली डोज कॉइन से ऐसा ही कुछ हुआ। डोज कॉइन को जिस हिसाब से मैंने बाय करके रखा था, पिछले लगभग 4 दिन में 2000 के आसपास मैंने डोज कॉइन को सेल आउट किया। अब वो आप देख सकते हैं 15 से 20 हजार रुपए आया। लेकिन अगर मैं अब ये उम्मीद लगा के बैठूं कि डोज कॉइन एक डॉलर का पहुंच जाएगा या दो डॉलर का पहुंच जाएगा, जब वो पहुंचना होगा पहुंचेगा। रिसेंटली एटलीस्ट जो अमाउंट मैंने डोज कॉइन को बाय करने में लगाया, मुझे उसको पहले रिकवर करके रखना है। ये होती है एक बेस्ट ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी। इसके अलावा अब आपको एक और कल्चर के बारे में भी जानना चाहिए और वो है कोर इकोसिस्टम। सतोशी कोर की माइनिंग आप लोग काफी टाइम से कर रहे होगे, कहीं ना कहीं पर न्यूज सुनने में आ रही है कि वो अपने मेन नेट के लिए भी अब काम करना शुरू हो चुका है। तो अगर आप लोग ने अभी तक कोर चेन की या सतोशी कोर की माइनिंग ही स्टार्ट नहीं की, तो अभी भी आपके पास अप्रॉक्स 50 डेज है।
12 दिसंबर 2022 को ये माइनिंग कंप्लीट हो जाएगी और जितनी भी सप्लाई है अप्रॉक्स 30% जो सप्लाई है वो माइनिंग के हिसाब से कंप्लीट कर दी जाएगी। उसके बाद या तब तक अगर मेन नेट लॉन्च हो गया तो हमें एक डिसेंट वे में कोर का भी प्राइस देखने को मिल सकता है। बट ये एक प्रॉपर माइनिंग बेस्ड प्रोजेक्ट है, तो इसमें आपका कुछ भी इन्वेस्ट नहीं हुआ है, ये आपको काफी अच्छा रिवेन्यू भी जनरेट करके दे पाएगा। इसके अलावा अगर आप आज crypto मार्केट की न्यूज देखें तो XRP, Cardano, Solana, Polygon, Polkadot, Shiba Inu, हर प्रोजेक्ट आप लोगों को लास्ट सेवन डेज में बुल रन के हिसाब से ही है। सबसे बड़ा कमाल बीएनबी में आया है, लास्ट सेवन डेज में 15% up, Ethereum 16% up and bitcoin is 5% approx जा चुका है। मतलब ये लास्ट फाइव और सेवन डेज में जो बुल रन का एकदम से प्रिडिक्शन हुआ, वो बुल रन अब डाउनफॉल की साइड आ चुका है। बट फिर भी जो प्रोजेक्ट्स पोटेंशियल प्रोजेक्ट्स माने जा रहे हैं वो प्रोजेक्ट्स धीरे धीरे करके ग्रो भी हो रहे हैं, ये आप देख भी पा रहे होगे, एनालाइज भी कर पा रहे होगे। लेकिन यहां पर अब आपको ये देखना है कि लास्ट सेवन डेज में अगर आप रिकवरी को प्रॉपर काउंट करो, so what about LUNC, what about app coin, what about ICP, what about chain coin. Chain coin को अगर मैं बोलूं तो 41 के रैंक से 39 पर आ चुका है। और लास्ट अगर मैं पांच छह दिन पहले की बात करूं, उसका जो पिछले सात दिन का फिगर था 18% के अप्रॉक्स चेन डाउन था। लेकिन अब आप देखिए लास्ट सेवन डेज में 19% की रिकवरी और लास्ट 24 our में काफी अच्छी रिकवरी करके काफी अच्छा, मतलब मैं इसको रिकवरी बोल सकता हूं, 32% की हाइप ले चुका, 32% का बुल रन आ चुका है चेन कॉइन में और उसका रैंक भी 41 की जगह अब 31 हो चुका है। मेटावर्स में अगर आप लोग सैंडबॉक्स की बात करो या फिर डिसेंट्रलैंड की बात करो, दोनों ने काफी अच्छी रिकवरी साढ़े सेवन डेज में ली है। सैंडबॉक्स 17%, डिसेंट्रलैंड ओवरऑल 8% की रिकवरी कर चुका है। एप्टोज लास्ट सेवन डेज में 14% डाउन है, लेकिन फिर भी जो लोगों ने समझा था एप्टोज के बारे में, एप्टोज उनके कंपैरेटिवली काफी बड़ा पोटेंशियल ऑलरेडी मार्केट में साबित भी कर रहा है। एक्साई इन्फिनिटी ये काफी बड़ा एक रेवोल्यूशनरी crypto प्रोजेक्ट माना जाता है गेमिंग में, लेकिन अभी एक्साई इन्फिनिटी अपने प्रूफ जो पोटेंशियल्स है उसको प्रॉपर जो है वो प्रूफ नहीं कर पा रहा। बिट टोरेंट की अगर बात करें तो बिट टोरेंट भी लास्ट सेवन डेज में फोर परसेंट की बुलिश रिकवरी के साथ आपको समझ आया होगा। लेकिन इस टाइम पर जो सबसे बड़ी हाईलाइटिंग बनी हुई है वो बनी हुई है ethereum पीओडब्ल्यू। रिसेंटली आपने सुना होगा ethereum ने अपना पीओडब्ल्यू जो है प्रोजेक्ट, इन्होंने अपना नेम सर्विस शुरू की है। मतलब आप अपने वेब थ्री के डोमेन भी बुक कर सकते हो। और अगर आप लोग मेरे साथ आ, जुड़े हुए हो crypto marg पे तो आपने रिसेंटली मेरा ट्वीट देखा भी होगा कि यहां पर मैंने एक ट्वीट किया है आज ही कि मैंने खुद वेब थ्री के दो तीन डोमेन्स को बाय किया है, डोज Dogechain dot P O W, smart contract dot P O W और N F T verse dot app. ये वेब थ्री के कुछ डोमेन्स को आज मैंने खुद पर्सनली बाय किया है by using ethereum name services. तो अब कुछ ना कुछ डेली पढ़ने का मिलता है और आप लोगों के साथ डेफिनेटली उसको शेयर भी करने का मन करता है, तो एक ही वीडियो में जितना पॉसिबल हो सके वो आपके साथ मैं शेयर जरूर करता रहूंगा। लेकिन ये आप लोगों को बोल सकता हूं कि अब आप थोड़ा सा वीडियोस जो है उस मतलब जो वीडियो की वॉल्यूम है वो कम हो जाएगी, कि थोड़ा सा प्रोजेक्ट के ऊपर फोकस कर रहे हैं और आप लोगों के लिए कुछ डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ प्रोजेक्ट लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसी की प्रोसेस में लगे हुए हैं एंड देखते हैं कब तक ये चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं। बट द पॉइंट इज कि जुड़े रहिए crypto marg यूट्यूब चैनल से, आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छी न्यूज़ भी मिलेंगी और काफ़ी अच्छा बेनिफिट भी मिलेगा बाय कनेक्टिंग विद crypto marg और you can say Rajeev Anand YT YouTube channel. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.